आज हम पढ़ने वाले इस लेक्षिर में की registration form कैसे बनाते है HTML का use कर के registration form कैसे तियार करते है HTML का use करके कैसे तियार किया जाता है coding में आज हम उसके बारे पढ़ने वाले इस वीडियो को वाच कीजी पूरा लास तक यहाँ पर सबसे पहले हमें एक folder create करना है उसके लिए एक control plus n करना है control plus n करके हमें यहाँ पर folder का नाम देना पड़ेगा पहले तो इसको save करेंगे पहले और यहाँ पर आके न्यू फोल्डर एक बनाएंगे यहाँ पर एक न्यू फोल्डर बना लेते मैंने रेजिस्ट्रिशन फॉर्म डाला है इसके अंदर index.html लिखेंगे इसको सेव कर देंगे उसके बाद यहाँ फाइल पर जाएंगे लेफ्ट कॉर्णर में ओपन फोल्डर में जाएंगे यहाँ पर जो फाइल हमने यहाँ पर सेव किये उसको पहले सेलेट करेंगे यहाँ पर सेलेट करेंगे उसके बाद सेलेट फोल्डर पीछी वाले को delete करेंगे इसको open कर लेंगे यहाँ पर index.html पर double click करेंगे आ जाएगा हमारा उसके बाद हम यहाँ पर start करते हैं भी यहाँ पर html लिखेंगे html लिखेंगे html लिखने के बाद भी हमें registration form बनाना है तो यहाँ पर registration form लिखेंगे registration form लिखेंगे उसके बाद यहाँ पर हम लोग first of all यहाँ पर टेबल बनाना पड़ेगा हमें टेबल बना लिए टेबल के अंदर हमें mention करना पड़ेगा कि हमें width कितना चाहिए, color क्या चाहिए सब कुछ mention करना पड़ेगा तो हमें जैसे कि यहाँ पर width चाहिए 600 pixel width चाहिए 600 pixel width चाहिए और इसका जो border रहेगा इसके अंदर हमें border भी mention करना पड़ेगा border इसको हम दो देदेंगे उसके बाद यहाँ पर text जो भी रहेगा हमारा उसको center में चाहिए तो यहाँ पर हम लिख देंगे align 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 center align center करने के बाद यहाँ पर हम लोग use करेंगे says padding का inside space के लिए इन साइड से जग आहँ में space चाहिए तो space देने के लिए use करते और ना देने के लिए जैसे कि यहाँ पर हम लोग use करते हैं page sales padding sales padding हम यहाँ से 0 लेते हैं इसके लिए करेंगे और राइट क्लिक करेंगे राइट क्लिक करेंगे यहाँ पर ओपन नीम ब्राउजर बजाएंगे देखेंगे तो यहाँ एक लाइन आईए हमने यहाँ पर वीध मेंसन किया है यहाँ पर हाइट मेंसन नहीं किया है तो हाइट यहाँ पर हम लोग मेंसन नहीं करेंगे तो हमें पता नहीं चलता कितना इस्पेस लेने वाला है हमारा फॉर्म इसलिए हाइट यहाँ पर मेंसन नहीं करेंगे फिर यहाँ पर यहाँ पर आ करना पड़ेगा तो हमारा जो टॉप में है तो उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं टेबल हेड का यूज़ करते हैं तो जैसे कि हम लोग यहां पर यूज़ करते हैं टेबल हेड का टैग अब वो tag के अंदर हमें लिखना है कि हमें क्या चाहिए heading में जैसे मैं यहाँ पर लिखता हूँ जैसे कि यहाँ पर लिखता हूँ registration form यहाँ पर save करके right click करेंगे save करके right click करके जाएंगे यहाँ पर देखेंगे तो registration form आगया हमारा आप देख सकते हैं हमारा mention करके आख चुका है तो यहाँ पर देखो एक border करके आया हुआ है तो वहाँ पर जाएंगे coding में, coding में जाने के बाद जो भी हमारा head का जो भी पहला वारा tag है, open का tag है इसके अंदर हम call span यूज करेंगे, call span यूज करेंगे, call span यूज करेंगे, call span जैसे कि हम यहाँ पर दो दे देते हैं इसको, ctrl plus s करके इसको save करेंगे और right click करके open in browser, यहाँ पर देखेंगे तो call span हो चुका है call span जो होता है, column spacing के लिए यूज करते है, column spacing के लिए यूज क्या जाता है, वापस आ जाते है coding में, अब यहाँ पर जो हमारा table है, यह table के साथ ही पूरा नीच जाएगा, तो हमारा table head है, इसके अंदर हमें form बनाना पड़ेगा, table head के अंदर एक form बनाना पड़ेगा, जैसे कि form का tag होता है, form का tag use करेंगे हम लोग यहाँ पर, तो form का tag use करेंगे, तो हमारा जो form open है और form close है, तो यह form जो close होगा, तो पूरा table के साथ सबसे नीचे तक जाएगा, क्योंकि उसी form के अंदर हम सब कुछ mention करने वाले, तो यह form का folder नीचे तक जाएगा, tag जो हमारा ह अब इसके अंदर हमें जो देना है, तो first of all यहाँ पर एक row लेना पड़ेगा हमें, इसके अंदर हमें यूज करने के लिए first of all यहाँ पर एक row लेना पड़ेगा, उसके अंदर हमें column चाहिए, तो यहाँ पर row के लिए हम लोग यूज करते हैं, तो जैसे कि हम लोग यहाँ यहाम पर लेते हैं, TR open, TR close, जैसे कि हम यहाप पर TR open लेते हैं, तो साथ महीं यहापको लेने TR close, table rowcken open close ले लिया हुआ है, तो िजो अभी TR के अंदर, जैसे कि हमने यहापे एक row है लेकिन row के अंदर हमें दो kolum चाहिए, row के अंदर हमें दो kolum चाहिए यहापे, जैसे कि हम यहाँ पर नाम mention करेंगे फिर वो नाम यहाँ पर क्या रहेगा फिर वो उसको लिखना पड़ेगा तो फिर इसलिए हम यहाँ पर दो column उसको करेंगे तो first of all यहाँ पर हमने tr एक ले लिया है अब tr के अंदर हमें उसको बताना पड़ाएगा कि दो हमारा row है इसके अंदर एक row के अंदर दो column है तो यहाँ पर दो td लेना पड़ेगा td का मतलब होता है table data जो table data होता है उसके अंदर हम fill करेंगे तो दो td ले लेंगे एक td first of all पहले तो लेंगे उसके बाद यहाँ पगल में इसके नीचे ही दूसरा td भी mention कर लेते हैं पहले से ही टेबल है table data दोनों का ले लेते हैं यहाँ पर table row के अंदर दो column हमने बना लिया है अब जो column चाहिए उसके लिए क्या क्या चाहिए हम उसके अंदर mention करेंगे जैसे कि यहाँ पर हमने table का वीच जो है यहाँ पर 600 वीच दिया हुआ है 600 वीच दिया है मतलब tr का जो वीच है एक row का वीच जो है वो 600 है हमने इसके अंदर डो td बनाया मतलब दो column मनाया तो दो column जो है यह 300 300 में डिवाइड कर लेगा तो इसके लिए हम लोग इसका जो इ height जो उसकी 50 ले लेते हैं उसके बाद यह height लेनी के बाद यह हमारा td जो है हमारा close है इसके अंदर हमें क्या लेना है जैसे कि हमें देना पड़ेगा कि जैसे जो भी हमारा रहेगा जैसे कि your name तो जैसे कि हम यहाँ पर example ले लेते हैं your name ctrl plus s करके इसको save कर लेंगे save करके right click करेंगे right click करके open in browser यहाँ पर आएंगे तो देखेंगे तो देख सकते हैं आचुका है हमारा your name अब आप देख सकते हैं your name हमारा आ चुका है बट यह क्या है left में पूरा चिपका हुआ हमें यह center में चाहिए तो हम इसके लिए क्या use करते हैं हम लोग इसके लिए जो हम जैस पी इसके बाद में हम use करते हैं यहाँ पर column spacing का semi column का use करते हैं तो यहाँ पर देखो एक बार हमने दिया हुआ है यहाँ पर एक बार यहाँ पर mention किया है ctrl plus s करके इसको save करेंगे इसके बाद right click करके open in browser देख सकते हूँ हम पर एक space आया हुआ है मतलब एक word गा एक text का space दिय इसको total यहाँ फर टाइमस हो चुका है अब right click करेंगे right click करके open in browser में जाके देखेंगे हम लोग यहाँ पर फोर टाइमस जो हमने यहाँ पर space दिया हुआ है तो वह space आया की नहीं आया हम देख सकते हैं यहाँ पर four times हमने space दिया है यहाँ फोर टाइमस इस पर आया हुआ तो यहां पर और copy करेंगे two times में अब जाके देखेंगे यहां पर आ चुका है हमारा center में थोड़ा सा मतलब इतना भी चिपका के नहीं रखना है हमें मतलब यहां से रखना है कुछ gap थोड़ा सा चाहिए उतना gap भी नहीं चाहिए में यहां पर अब जैसे कि हमने यहां पर your name तो दे दिया लेकिन वह अभी जैसे कोई भी बंदा आता है अब यहां पर registration करने के लिए तो यहां पर your name लिखा है इसके आगे वह अपना नाम लिखेगा यहां पर उसके लिए भी एक table बना के उसको भी उसके अंदर with height mention करके उसको भी देना पड़ेगा कि यहां वो leak सकता है इसके लिए हम लोग यहां पर coding में आएंगे तो हमारा जो दूसरा table है जो दूसरा table मैंने column बनाया हुआ था यह first column था यह second volume के अंदर हम उसको देंगे उसका width देंगे हम यहां पर 300 अभी उपर हमने 600 लिया था total width उसमें से 300 पहले वाले को दे चुके है तो यहां पर 300 ब तो अब दूसरा रहेंगे जो-space हम यहां पर दिये हैं जो-space यहां पर दिये हैं फरस्ट अफ़ इसके अंदर हमें लिखना क्या है अब जैसे कि हम यहां पर placeholder हमें जैसे कि यहां पर your name लिखा हुआ है तो यह box type आएगा और उसके अंदर हमें यूर नेम लिख के आना चाह texts i declining mashya उसके इंदर होás'd जो है किसको देख लेते ही कैसा दिख रहा है यहां पर देख सकते हूं कि आप आ चुका एक box टाइप आ गया लेकिन हमें इसके इंदर भी कुछ named ke आना च्यक्श है यूज करते हैं जैसे कि यहां पर हम लोग यूज कर लेते हैं प्लेस होल्डर जैसे कि यहां पर मैंने लिख दिया है यूर नेम इसको कंट्रोल प्लस एस करके सेव कर लेंगे राइट क्लिक करके open in browser कर लेंगे उसके बाद आप देख सकते हो इसके अंदर देखो your name लिख के आ रहा है लेकिन जो यह box है हमारा यह पूरा line to line चिपक के आ रहा है तो इसके अंदर space देने के लिए हमने यहाँ पर हमने क्या यूज किया था यह भी line के अंदर चिपक के आ र semi-column से यहां से हम लोग इसको copy कर लेंगे इसको copy करके यहां पर 50 के बाद हमने यहां पर जो height दिया हुआ है इसको यहां पर paste कर लेंगे इन्पूट हमें चाहिए तो पूरा इन्पूट का जो भी tag रहेगा उसके बाहर हम लोग इसको paste करके ctrl plus s करके save कर लेंगे और right click करके इसको open in browser कर लेंगे अब देखेंगे यहां पर तो देखेंगे अब जो भी है यहां पर center में थोड़ा आ चुका है यहां से गया पा चुका है तो इसके लिए हमनों क्या करेंगे next step के लिए यहां पर हमारा your name तो हो गया अब कोई भी बंदा आएगा registration form फिल करने के लिए तो यहां पर your name वहां कि यहां पर कोई भी नाम आ सकते है अपना इसके अंदर कुछ भी mention कर सकते हो यह हमारा हो गया your name का अब इसके अंदर में दूसरे नंबर पर दूसरे नंबर पर में जैसे की बनाना है कि जैसे कोई भी अपना नाम लिखता है तो दो तिन types के नाम आते है your name फिर last name father's name mother's name ऐ उसको क्या करना है यह जो ऊपर का जो टी आर है उपर क्लिक करेंगे टी आर पर तो नीचे जो टी आर है वो close है तो first of all इसको copy कर लेंगे control plus करके copy करने के बाद इसी tr के नीचे paste कर देंगे देखिंग गर करके save करके जाएंगे यहाँ पर देखेंगे तो आ जाएगा यहाँ पर your name लिखके आ रहा है और यहाँ भी your name लिखके आ रहा है तो क्या करेंगे जो यहाँ पर placeholder हमने दिया हुआ यहाँ पर हम लोग लिख अब कोई यहाँ पर father name लिखने आएगा यहाँ फादर नेम लिख सकता है बड़ यह जो placeholder है यहाँ पर your name का ही से हो रहा है तो यहाँ जो हमने placeholder your name दिया हुआ है इसको भी हम लोग change कर देते हैं father name लिख देते हैं यहाँ पर आके देखेंगे browser में यहाँ भी refresh करेंगे control plus R से देखेंगे तो father name यहाँ भी सो हो रहा है तो ऐसे ही हम लोग सब कर सकते हैं जैसे कि अभी next ले रेते हैं वापस एक roll ले लेते हैं हम लोग अभी next क्या करेंगे अब जैसे कि हमें चाहिए अभ करेंगे यहाँ पर पेस्ट कर देंगे पेस्ट करने के बाद में आपने यहाँ पर father ने लिखा हुआ है यहाँ पर हमने लिख देंगे numbers यहाँ पर number लिखेंगे इसके बाद हम जो हमारा जो placeholder है placeholder चेंज कर देंगे जैसे कि यहाँ पर हम लिख देंगे नंबर लिखते हैं कंड्रोल प्रेस्ट करके सेव कर लेंगे ओपन इन ब्राउजर देखेंगे तो आगे हमारा यहां पर नंबर और यहां पर नंबर आ चुका है तो यह जो है नमा इसको पूरा फर्स्ट ओफ लिटर जो हमें कब कैपिटल कर लेते तो यहां से हम यहां इसको वाय को कैपिटल कर लेंगे डेख लेते हैं cut कैपिटल हो गया जाए खबरा कैपिटल हो चुका है अभी इसके बाद जैसे कि email id के लिए अम लोग क्या करते है payments to copy कर लेंगे उसके बाद यहां पर के नीछे Best कर देंगे बार्ट करने के बाद में बस यह जो अमने यहां पर नमबर्स दिया हुआ है yaa पर हमं लोग इमेल आड़इ डाल देंगे इमेल से लिख देंगे याँ पर इसके बाद जो आपने प्लेस होल्डर लिख आ है प्लेस होल्डर हमने नंबर लिखा हुआ है इसको आपने लिख देंगे इमेल कंट्रोल प्लस एस करके इसको सेव कर लेते ओपन निम ब्राउजर देख सकते हो आप यहाँ पर इमेल आड़ी आ चुका है इमेल आड़ी कोई भी यहाँ पर लिख सकते है अपना इसके बाद हमें जैसे कोई पासवर्ट चाहिए पासवर्ट लगाना इसके अंदर तो उसके लिए क्या करेंगी यह टी यार से टी यार कॉपी कर लेंगे उसके बाद यह टी यार के नीचे पेस्ट कर देंगे टी यार के नीचे पेस्ट करने के बाद यहाँ पर हमारा जो email id mention के आपने आपे इसको ही बस password लिख देना है password लिखने के बाद में password लिखने के बाद में यहाँ पे जो हमारा placeholder है इस placeholder को change करना पड़ेगा placeholder को आपने password लिखना है उसके बाद आपने placeholder तो mention कर दिया लेकिन जैसे कि password कोई mention करता है जाके पहले check कर लेते हैं हम लोग यहाँ पर control pluss करके इसको save कर लेंगी ओपन इन ब्राउजर यहाँ पर by password यहाँ पर हम mention करते हैं कितना भी मेंशन हो रहा है इसके लिए हमी क्या करना पड़ेगा इसके लिए हमें करना पड़ेगा जैसे हमें कोई लिखते हैं तो हमें यहां पर बहुत सारे वर्ट्स आ रहे हैं बहुत सारे हम यहां पर लिख सकते हैं लेकिन उसको बता ना कि इतना ही लिखना है इसके आगे नहीं लिखना है तो उसके लिए लोग क्या करेंगे हैं हमें उ लोजर कर लेंगे यहां पर रीफ्रेस करेंगे कंट्रोल PLE प्लस आर करके रिफ्रेस कर लेंगे फिर यहां पर जाके हम पासवर्ड डालेंगे वन टो टरी फोर फार सिक्स सेवें एट नाइट तेल लेवन ट्वेल ठाइन देखेंगे तो फेर थर्टीन नहीं आ रहा है जो कि मैं ट्वेल्ड डाला है यहां पर मैक्सिमुम लेंध जो हम पर हम लिखते हैं कुछ भी आप पासवर्ड इसमें देखेंगे तो यहां पर हमनों कितना भी पासवर्ड जो है टाइप कर रहे हैं यहां पर पासवर्ड टाइप कर सकते हैं जो भी हम पासवर्ड यहां पर डालेंगे लेकिन यहां पर अगर हम जाके यहां पर वापस डाल द बारा के आगे पासवर्ड नहीं लेगा ये इसके लिए यूज करते हैं हम लोग यहां पर मैक्स लेंथ इसको हम लोग कट कर देते हैं अभी नेक्स पे हम लोग जाते हैं छूंत जैसे कि हमें कोई फायल अठेचमेंट करनी है ऊसी कोई इसके अंदर हमें कोई फायल ईसको भीजनी है तो उसके लिए भी कुछ आप्सशंस रहने हैये तो इसके क्या दू pac स्ट रपल हम आपि याँ प्रश्म करना का अमपर देखेंगे यहाँ पर देखेंगे तो हमारा यहाँ पर copy हो चुका है copy करने के बाद क्या करना है हमें जो हमारा यहाँ पर password हमने यहाँ पर लिखा हुआ है यहाँ पर हम लिखेंगे इसको file file लिख देंगे file लिखने के बाद में यहाँ पर जो हमने placeholder लिखा हुआ है इसी placeholder को cut करेंगे, first of all इसको तो पहले हम, क्योंकि placeholder हमें नहीं चाहिए, तो placeholder नहीं चाहिए, उसके लिए क्या करेंगे, placeholder पूरा cut कर देंगे, इसमें भी कोई password लगा नहीं है, इस वजे से इसको भी cut कर देंगे, input type text जो हम यहाँ पे लिखे हैं, इसी को input type, input type file लिख द file लिखने के बाद इसको just control presses करके, इसको save करना है, इसके बाद right click करके open in browser में जाना है, उसके बाद refresh करना है, अब आप यहाँ पर देख सकते हो, file का folder आ चुका है, अब इसके अंदर जैसे कि no chosen file दिखा रहा है, इसके अंदर हमनों कुछ भी file यहाँ पर attachment कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर उठा के attachment कर सकते हैं, जैसे कि example पर लेते हैं, यह attachment करनी है, इसको select करना है, डारेक attachment यहाँ पर कोई भी file कर सकते हो, अब यह हमारा file का हो गया खतम, अब इसके नीचे, जैसे कि date of birth भी mention करना है, किसी को date of birth mention करना रहता है, तो इसके लिए क्या करेंगे हम लोग यहाँ पर, TR से TR copy कर लेंगे, copy करने के बाद नीचे paste कर देंगे, paste करने के बाद यहाँ जो file लिखा हुआ है, इसको बस do b लिख देंगे, do b लिखने के बाद क्या करेंगे, जो input type हमारा यहाँ पर file लिया हुआ, input type यहाँ पर date देंगे, इन्पूट टाइप डेने के बाद में कंट्रोल प्लस एस करके इसको सेव करेंगे सेव करके राइट क्लिक करेंगे ओपन ब्राउजर में जाएंगे आप देख सकते हूँ यहाँ पर डेडी एमेम वाई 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 और यहाँ पर कैलंडर आ चुका है जाहिएक है किआ पर कोभी मेंतन कर सकता है 01 यहाँ से No.1 भी कोई से चूज कर सकता है कितना हे यहाँ पर कोई कोई कितना भी चूज कर सकता है दी कम लोवी से अब इससे में जैसे किसी को मन्ति भी activating करता है अलक से तो उसके लिए क्या हम लोग यह टी आर से यह टी आर कॉपी करेंगे उसके नीचे पेस्ट करेंगे पेस्ट करने के बाद क्या करेंगे यहां पर जो हमने यहां पर डियो भी लिखा हुआ है यही पर मन्त लिख देंगे उसके बाद इंपूट टाइप जो हमने यहां पर डेट लिया हुआ है कर सकते हो कितना चाहिए कितना वह जो भी है हमारा मंत कर सकते हैं इसा आ जाएगा उसके बाद हम क्या करेंगे होगगी यहांप copy करने के बाद क्या करेंगे नीचे जो TR के paste कर देंगे paste करने के बाद यहाँ पर यहाँ पर हमने इंपूट टाइप मन्त दिया हुआ है यहाँ पर हमें लिखना पड़ेगा radio देखना पड़ेगा radio से क्या होताय है radio से क्या होताय है radio से हमें जो symbolic एक bullets लगती है है जैसे कि में आपढ़ देखेंगे radio तो हमने दे लिकिन उसके आगे भी देना पढ़े गा कि क्या दिखाना हो उनको उसके आगे हम लोग लिखेंगे उसके आगे हम लोग यहाँ पर लिखेंगे टी लिखेंगे टी लिखेंगे इसको save करेंगे save करके open in browser में जाके यहाँ पर check करेंगे तो यहाँ पर आ चुगा देखो यहाँ पर आ चुगा है लेकिन यहाँ पर क्या है symbol आया है only radio आया है कि अगे मनसर नहीं हुआ है उसके लिए क्लोज के आगे यहाँ पर देंगे mail दे देंगे क्योंकि यहां पर input type यहां पर radio जो लिया हुआ है यह radio बस only bullets के लिए लगेंगे लेकिन bullets में लगाना है लेकिन किसके साथ लगाने वो यहां पर देना है तो जैसे के हमने mail के साथ हमें bullets लगाने है तो फिर हमने जैसे के mail के लिए लिए है ऐसे हमने female के लिए भी ले लेंगे बस यहाँ पर का करना है input type radio t लेना है इसके बाद यहाँ पर female कर देना है उसके बाद यहाँ पर का करेंगे हम लोग यहाँ पर लोग लिख देंगे others अधर्स लिख देंगे सेव करके जाएंगे चार करके इसको रिफ्रेस करेंगे हम लोग यहाँ पर देख सकते हो यहाँ आ चुका है जो भी यहाँ पर इस्लेट कर सकते हो बन मेल फिमेल अजर्स में जो भी यह है आप सिलेक्ट रख सकते हो यह रहां आपका जैंडर के अनदर थ्रेप्स ऑफ जैंडर यहाँ पर सिलेक्ट रहता है तो फिर उसके लिए कैसे यूजि करते हैं अभी हम यह देखेंगे तो यहां के लिए क्या करेंगे टियार से टियार इसको कॉपी करेंगे कॉपी करके इसी को नीचे पेस्ट कर देंगे पेस्ट करने के बाद क्या करेंगे यह जो हमने यहां पे जेन्डर से लिखा हुआ यहां पे हमनों हॉबीज कर लेंगे हॉबीज लेके कंट्रोल प्रसेस से सेव करेंगे अपने फोल्टर में आके देखेंगे यहां पर गूगल पर अब इस आ जाएगा लेकिन यह जो भी हमने उसे को पेस्ट किया इसलिए नीचे भी आया है उसके हमें चेंज करना पड़ेगा रेडियो जो हम यूज करते है वो हम बुलेट्स के लिए यूज करते है अब जैसे यहां पर हम लोग यूज करेंगे बुलेट्स यूज नहीं करेंगे यहां पर हम लोग यहां पर चेक बॉक्स यूज करेंगे जैसे की चेक बॉक्स यूज करेंगे यहां पर हमाँ भी चEKBaKS दे देते हैं उसके बाद यहां पर जो भी name means ay यह name cut कर देते हैं इधर का भी name cut कर देंगे इसका भी name यहां पर cut कर देंगे आप cut भी कर सकते हो नहीं भी कर सकते हो कोई वो नहीं है तो भी आपका code run करेगा जैसे यहाँ पर radio जो है इसको हम यहाँ पर कर लेते हैं checkbox इसको भी हम यहाँ पर checkbox कर लेते हैं अब यहाँ पर देखेंगे checkbox से क्या रिजिक्ट आ रहा है आप देख सकते हैं यहाँ पर border radius से एक आ चुका है उपर को जो पूरा circle था यहाँ पर आप कुछ भी सेलेक्ट आर सकते हो यहाँ से ऐसा checkbox आएगा लेकिन यहाँ पर में male female अदर से क्या रहा है यहाँ पर हम change करेंगे इसको यहाँ पर जैसे कि मैं यहाँ पर लिखता हूँ जैसे कि यहाँ पर cricket हो गया फुटबॉल हो गया जैसे कि यहाँ पर लिखता हूँ मैं songs तो यहाँ पर कोई भी आप चूस कर सकते हो इसमें से जैसे किसी किसी को जैसे भी यहाँ पर cricket हो गया तो cricket भी यहाँ पर चूस करके यहाँ पर क्लिक करके कर सकते हो ऐसे यहाँ पर selected होता है hobbies में इसके बाद हम जैसे इसी में करें कि हमें सेटी पी दिखा रहा है कि हम कहां से है registration form में यह जो ऊपर का TR है उसके बाद नीचे का TR देखेंगे कहां हैं नीचे का TR यही रहा तो TR से TR copy करेंगे copy कर गे इसी TR के नीचे इसको paste कर देंगे पेस्ट करने के बाद में क्या करेंगे जो हमारे यहां पर हमने लिया हुआ है फोल्डर का नेम इसको हम यहां पर सेटी दे देंगे सेटी लिखेंगे यहां पर आके देखेंगे चिंजिस हो रहा है यहां पर देखेंगे तो हम पर सेटी लिखेंगे आ गया क्योंकि यह चाहिए नहीं यहाँ पर कर लेंगे देख लेंगे कट हो गया पुरा उसके बाद यहाँ पर कॉल स्पेंड के आगे हम यहाँ पर लिख देंगे optional में selected में चाहिए जैसे हम कोई चीज़ सिलेक्ट करें तो select में आना चाहिए तो select option में जैसे की भी मैं यहाँ पर लिखता हूँ इसको क्या करेंगे control प्रेसर करके save कर लेंगे पहले देख लिए कैसा दिख रहा है यहाँ पर देख सकते हैं ऐसा option में आज आएगा option का select का मतलब यह होता है ऐसा check out कर लिए आएगा तो हम लोग options के अंदर लिखेंगे कि हमें क्या option चाहिए तो जैसे मैं यहाँ पर लिखता हूँ महारास्ट्रा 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 में short में लिखता हूँ है एम डुट एचवारास्ट्रा के इसके बाद अभी selected में हमें बहुत सारा चाहिए निक्या को तरह सी करेंगे इसी को नीचे पैस करते जाएंगे इसके निच्च क्या लिखेंगे हम लोग यहां पर डी लिखेंगे इसको यहां पर देंगे इसको इसको हम लोग क्या करेंगे इसको हम लोग MP कर देते हैं मद्रप्रदेश उसके बाद हम लोग इसको हम लोग UP कर देते हैं उसके बाद यहां पर हम लोग केरला कर देते हैं इतना तो बहुत ताफी है इसलिए इसको हम कट कर देंगे इसको कट करने के बाद control प्रस इसकर को save कर लेंगे save करने के बाद open in browser आके चिक करेंगे यहाँ पर यहाँ पर देखेंगे selected में आ रहा है जैसे अभी कोई महराष्टा से है तो महराष्टा से लिट कर लेगा कोई यूपी से तो यूपी सिलेट कर लेगा तो जैसे यहाँ से हम लुक सब सिलेट कर सकते हैं जो भी हम यहाँ पर mention करेंगे यहाँ पर जाके यूपी केरला, MP, UP, डिली सब कुछ selected में आ जाएगा में जैसे यूपी से से हो तो यूपी डालूगा ये MP से हो यूी ऑपी डालूगा ऐसा इस सिटीई जो है सिलेक्ट कर सकते हो तो पहले सिटीज इज पुल्डर बड़ेगा सिलेक्टिज इसके उसके अंदर optional भी नबनेगा option बना के जो भी option में लिखना है वो mention करना पड़ेगा तो यह हमारा हो गया area मतलब cities का अब cities का तो हो गया हमारा tr से tr यह tr से यह tr open and close अभी हमारा हो गया selected का cities का अब जैसे कि हमारा cities का चुगा है तो अब इस cities के आगे जैसे हमें address भी mention करना है जैसे कोई आता है तो address भी अपना देगा तो address के लिए क्या करना है यह tr से यह tr तक पुरा copy करने लेना है तो यह tr की नीचे ना है इसको tr की नीचे paste कर देना है paste करने के बाद हमें selected area कुछ चाहिए नहीं तो इसके लिए हमनों कहाँ पे delete कर देंगे इसको इसको delete कर देंगे उसके बाद जैसे हमारा यह cities यहां पे लिखा हुआ है यह cities को हम यहां पे कर देंगे address address कर देंगे इसको address लिखके यहां पे हम save कर लिए control press s से उसके बाद right click करके open in browser देखेंगे तो यहां पे आ जाएगा यहां पे देखेंगे तो हमारा address का आ गया है लेकिन address में आ पे mention करने के लिए कुछ चाहिए तो जैसे कि हम नहीं पे लिखते है यह हमारा दूसरा input हो गया यहां दूसरे टेबल अधिछे — तो दूसरे टेबल में यह अगर हम लोग की चोटा बड़ा कर सकते है शहनी किना भी बड़ा बड़ा कर सकते हो इसलिए टैक्सरिय का यूश क्या आथ अब यहां परोदा देखेंग 들고 इसे कि हमें subform थो हमारा बन गया लेकिन main काम क्या है इसको हमने adding दे दिया यहाँ पर subvention कर दिया लेकिन इसको submit करेंगी तो submit करने के लिए भी हमें कुछ चाहिए तो यहाँ पर submit का एक बनाएंगी तो submit के लिए क्या करेंगी यह जो हमारा TR है यह TR को यहाँ पर हटा देंगी तो यह TR के नीचे हमें paste करना है तो यह TR के नीचे में का करना पड़ेगा फस्ट और एक table head बनाना पड़ेगा जैसे कि हमने यहाँ पर एक table head बनाया था फिर उसके बाद registration form लिखा हुआ था तो हमें वो भी registration form लिखके चाहिए यहां पर यह center में आना चाहिए कोई न लेफ्ट में न राइट में उएकदम center में जैसे रेजिस्टर को पर फोर्म विखके पर सेंटर में आया है विए से आमारा जो submit करेंगे तो submit पर हमें यह TR को छोड़के टीडी बनाएंगे यहां पर Td का एक बनाये के टेबल डाटा बनाने के बाद इस टी यार के अंदर हमें सेंटर में चाहिए तो सेंटर में चाहिए तो वीथ करना पड़ेगा इसका तो इसका वीथ हम लोग दे देंगे 600 उसके बाद हाइड भी इसको दे देंगे हम जैसे कि यहां पर अप्रोक् ुए देखेंगे चेक करेंगे यहाँ पर टेक्स एलाइन सेंटर देखेंगे तो यहां पर बस बॉक्स प्रेंग है किन्का हมने बॉक्स लिया हुआ है अब इसके अंदर में लिखना पड़ेगा तो लिखने के लिए हम यहां पर इंपूर्ट यूज करते है ओपन इन ब्राउजर यहां पर चेक करेंगे देखेंगे तो यहां पर सब्मिट आ चुका है लेकिन यह कहां पर आया है यह लिफ्ट सैड में आया है हमें इस चाहिए कहां सेंटर में चाहिए अभी यह जो मारा समीट है अभी यह सेंटर में चाहिए तो सेंटर में लाने के लिए क्या करेंगे हम इसको सेंटर में देखो इन्पूट टाइप हमने लग दिया हुआ है यहां पर ब उसको यहां पर इंड हो गया तो अभी क्या करेंगे हम लोग अभी जैसे कि किया पर लिखा हुआ है यहा पर लिखा हुआ है यहां पर शमिट नहीं हो रहा है शमिट में क्या करेंगे का करेंगे इस सम्मिट की कुन लिखा करना पदेगा यहां पर फैलिय Sky Info इन पauen किक लिए हुआ है इसके विंपोइविकी लिए draft हमने यहां पर input type submit दिया है लेकिन इसके बाद क्या आना चाहिए input type input type यहां पर reset हो जाएगा reset अभी यहां पर जाके चिक करेंगे यहां पर जाके चिक करेंगे यहां पर आके browser में आने के बाद यहां पर refresh करेंगे तो यहां पर देखेंगे, summit और reset का दो option आया अब यहां से हम submit करके, यहां पर reset हो जाएगा ऐसा reset करने के लिए option है और submit करने के लिए option है अगर यह submit हो जाता है, तो आपका यह form reset करके वापस कोई fill कर सकता है इसके बाद हम यहां पर देख सकते हैं तो हमारा registration form जो है तयार हो चुका है देख लेंगे तो यहां पर text area भी है तो text area यहां पर हम कितना भी text ले सकते हैं आगे पीछे कितना भी कर सकते हैं यह form reset के लिए हो गया और form submit के लिए हो गया